नमस्कार दोस्तों, Binge & Cook में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं paneer capsicum ki sabzi. बहुत आसानी से झटपट बनने वाली ढाबा स्टाइल की ये sabzi आप भी आसानी से बना सकते हैं, मगर कैसे ये जानने के लिए आपको हमारा पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको ऐसी रेसिपी मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिया है 300 ग्राम पनीर जो हमने काट के रखा है, दो बड़े कैप्सिकम ये भी काट के रखे हैं और दो बड़े टमाटर, इसके भी बीज निकाल के काट के हमने रखे हैं। अब एक कढ़ाई में हमने लिया है 4 टेबलस्पून तेल, जिसमें हमने डाला दालचीनी, लौंग, तेज़ पत्ता और ज़ीरा। और जैसे थोड़ा सा तड़का गर्म हो जाए इसमें डाली हींग। और अब इसमें हमने डाल दिए हैं ये कैप्सिकम जो पहले से काट रखे थे। कैप्सिकम को थोड़ी देर के लिए हम भुनेंगे। करीब 2 मिनट भुनने के बाद थोड़ी सी ऐसे बीच में जगह बना लीजिए और उसमें काटे हुए ये 2 टमाटर जो हैं उसको डाल दीजिए और फिर उसको वहीं पर मिलाइए और कुछ देर के लिए ढककर रख दीजिए। और जैसे ही टमाटर थोड़े से नरम पड़ जाएं, इसमें हम डालेंगे मसाला। सबसे पहले नमक स्वाद अनुसार हमने डाला है 1 चम्मच, फिर है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, फिर डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। अगर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है तो ज़्यादा अच्छा, हमने डाला है वन एंड हाफ टी स्पून। और अब धनिया पाउडर, ये भी वन एंड हाफ टी स्पून, और आधा चम्मच हमने डाला है इसमें गरम मसाला। अब इसको अच्छी तरह से मिला लीजिए और फिर इसमें हम ऐड करेंगे 1 कटोरी दही। जी हाँ, दही डालने से इसकी ग्रेवी भी अच्छी बनेगी और उसका स्वाद भी बहुत अच्छा आएगा। और इसको भी थोड़ी देर पकने देंगे और जैसे ही इसका तेल ऊपर आ जाए इसमें हम पनीर ऐड कर देंगे जो पहले से काट के रखा है। आप चाहें तो पनीर को फ्राई करने के बाद भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने ऐसा ही डाला है। तो कुछ ही मिनटों में तैयार होने वाली ये रेसिपी है। तो देखिए ये sabzi हमारी तैयार है, paneer capsicum sabzi, वो भी ढाबा स्टाइल, बहुत आसानी से बिना प्याज लहसुन के बनती है और झटपट बनती है। तो कैसे लगी आपको हमारी ये रेसिपी, हमें लिखकर ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसी ही रेसिपीज़ मिलती रहेगी। तब तक कीप बिंजिंग, कीप कुकिंग।